एक दफ़ा का सिकर है के एक दूर दराज के गाउं में एक चलाग औरत रहती थी जिसको काम करना बिलकुल पसंद नहीं था उस औरत की दो बेटियां थी एमिली और एमा एमा बहुत सुस्त थी और उसे कोई हुनर नहीं आता था और दूसरी तरफ एमिली थी जो बहुत मेहिंती और हुनरमन लड़की थी मगर उनकी इमा एमा से ज्यादा प्यार करती थी क्योंके वो छोटी थी वो उसे अभी तक बच्चों की तरह रखती थी इसलिए वो एमिली से सारा काम करवाती थी अपनी माँ और बेहन की काहली की वज़ा से सिर्फ एमिली दुपहर में बजार जाया करती थी ताके वो अपने हाथ से बनाई हुई कढ़ाई बेच सके वो जब घर आती थी तो उसकी माँ ने सिर्फ एमा के लिए खाना बनाया हुआ होता था दूसरी दरफ एमिली अपनी बहन एमा के बचाए हुए खाने से अपना पेट भड़ने की कोशिश किया करती थी एक दिन एमिली अपने घर से बाहर गई ताके वो कुएं पे बैट कर अपनी कढ़ाई बना सके उसने अपने हाथ में सुई लेकर हुए पे बैटकर अपनी कढ़ाई बनाना शुरू की और उसी वक्त अच्छानक एक मुर्गा उसके सर पर आकर बैटकर चीखना शुरू हो गया मेरे सर पर से हटो क्या कर रहे हो तुम यहाँ अरे नहीं मेरी कढ़ाई एमिली बहुत दुखी हो गई थी कि उसके हाथ से वो कढ़ाई कुए में गिर गई थी मेरी अम्मिया जानकर बहुत गुस्सा होंगी मुझसे अब क्या करूंगी मैं बताओ एमिली उस मुर्गे के कहने पर बाल्टे की तरफ बढ़ती है जो कुए पे लटकी हुई थी वो जैसे ही बाल्टी उठाने की कोशिश करती है उसका पैर फिसलता है और वो उसी वक्त कुए में गिर जाती है जब एमिली अपनी आखे खोलती है वो खुद को एक बाग में पाती है जो रंग बरंगे फूलों से भरा हुआ था कितनी खुबसूरा जगा है ये मैं हूँ कहाँ पर वैसे जैसे ही वो चलना शुरू करती है उसकी नजर एक खरगोश पर पड़ती है क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो मैं ये गाजर निकाल नहीं पा रहा एमिली फौरण ही उसकी मदद करने लगती है और वो एक ही बार में उस गाजर को जमीन से निकाल लेती है तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया फिर वो खरगोश खुशी खुशी अपने रास्ते चला जाता है और एमिली अपने रास्ते हे क्या तुम मुझे पानी दे दोगी वरना मैं मुर्जा जाऊंगा एमिली ने उस गुलाब की बात सुनी जो मुर्जाने वाला था एमिली फॉरन ही उस ववारे के पास गई ताकि वो गुलाब की मदद कर सके उसने अपने हाथ में थोड़ा सा पानी लाकर गुलाब की जड़ में डाल दिया गुलाब फिर से खिल गया और दोबारा से महकने लगा बहुत शुक्रिया तुमारा अब मैं एक अच्छी और लगने जिन्दी की जी पाऊंगा एमिली एक दफ़ा फिर अपने रास्ते चलने लगी थोड़ी दूर चलकर उसकी नजर एक घर पर पड़ी और उस घर के सामने एक अचीब सी औरत जोके दिखने में बहुत खौफ़नाक थी एमिली को देख रही थी एमिली उस औरत से बहुत डर गई एमिली वहां से फॉरण ही भापने लगी तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं बेटा यहां आओ मुझे तुमसे कुछ कहना है एमिली डरते डरते उस औरत के पास गई मेरा नाम हॉली है सब मुझसे बहुत प्यार करते है अगर तुम मेरे छोटे से घर का कयाल रखोगी तो तुम जब तक यहां रहना चाओ रह सकती हो बस तुम्हें ये करना होगा कि हर सुबा मेरा बिस्तर परों से सजाना होगा मुझे वैसे भी अपने घर का रास्ता याद नहीं है मैं कुछ दिन यहां रह सकती हूँ एमिली उस घर का बहुत खयाल रखने लगी जैसा के मदर हॉली चाहती थी हर सुबा बगेर ठके वो मदर हॉली का बिस्तर परों से सजाना कभी नहीं भूलती थी मदर हॉली भी एमिली से बहुत प्यार करती थी तो वो उसके लिए हर शाम बहुत मज़ेदार खाने बनाया करती थी इसी तरहां दिन और रात गुज़रते रहे हाला के एमिली यहां बहुत खुश थी मगर उसे अपने घर की याद आने लगी मदर हॉली, आप जानती है कि मैं आपसे महपत करती हूँ मगर मुझे अपने घर जाना है ओ एमिली, मुझे खुशी है कि तुम मेरे साथ काफी अरसे तक यहां रही तुम जरूर अपने घर जा सकती हो मैं भी तुमारे साथ चलूँगी ओ, बहुत शुक्रिया मदर हॉली मदर हॉली, एमिली को एक बड़े से सुनहरित दर्वाजे की तरफ ले गई जैसे ही एमिली ने उस दर्वाजे को पार किया वो बहुत खुबसूरत नए कपड़ों और सोने से ठक गई यह मेरी तरफ से एक चोटा सा तोफा है तुमारे लिए तुमने मेरा बहुत खयाल रखा यह रही वो कड़ाई और सुई जो तुमने पानी में गिरा दी थी यह लो ओ, बहुत शुक्रिया मदर हॉली, अब बहुत अच्छी है उसके बाद मदर हॉली ने एमिली की आँखों पर हाथ रख दिया और उससे कहा के तीन तक गिनो एन, दो, तीन जब एमिली ने अपनी आँखे खोली तो उसने अपने आपको अपने घर के सामने पाया एमिली वापस अगई और आप सुनेरी लड़की बन कर लोट चुकी है एमिली को देखकर उसकी मा और उसकी बहन एमा अपनी हैरांगी चुपा नहीं सकी हाँ, हाँ, मगर तुम्हें ये इतना खुबसूरा ड्रेस कहां से मिला एमा, चप हो जाओ मेरी प्यारी बेटी, मैं तुम्हारे लिए बहुत परिशान थी तुम मुझे बताओगी तुम्हें ये जुएल्री कहां से मिली, बताओगी न एमिली एक-एक करके उन्हें सब कुछ बताती गई दूसरी तरफ उसकी मा सोच रही थी कि एमा भी ये कर सकती है उसने लालच में आकर एमा को भी कुए के किनारे भेज दिया एमा ने अपनी कढ़ाई और सुई कुए में फेक दी और उसके बाद वो खुद भी कूद गई जब एमा ने अपनी आखे खोली तो उसने भी खुद को उसी बाग में पाया जहां पहले एमिली आई थी थोड़ा आगे चल कर उसने भी एक खरगोश को देखा खरगोश ने एमा से मदद मांगी कि वो उसकी गाजर जमीन से निकाल दे हर्गिस नहीं मैं एक बेवकूप खरगोश के लिए अपने हाथ गंदे नहीं करूँगी हाँ एमा उस खरगोश की मदद किये बगएर वहाँ से आगे चली गई थोड़ा आगे उसकी नजर भी एक गुलाब पर पड़ी जो मुर्जाने ही वाला था गुलाब ने भी उसकी मदद मांगी मैं तुम्हें पानी नहीं दे सकती तुम्हारे कांटे मेरे हाथ में चुप भीज सकते हैं हाँ एमा गुलाब की मदद किये बगैर ही आगे चली गई बिलाखिर वो भी मदर हौली के घर के सामने पहुंची मैंने सुना है आपको किसे काम बाली की तलاش है मैं आपके पास काम करने के लिए टयार हूँ मदर हॉली ने एमा को समझाया कि उसे घर में क्या करना होगा याद रखना, तुम्हें हर सुबा मेरा विस्तर परो से सजाना होगा एमा ने उनकी सारी बाते मान ली उसने पहले दिन बहुत अच्छा काम किया परो से विस्तर को भी सजा दिया पर कुछ दिन गुजरने के बाद वो काम चोरी करने लगी और वो घर दिन बदिन गंदा होता जा रहा था और एमा मदर हॉली के बिस्तर को परो से सजाना भी भूल जाती थी जब उन्होंने अपना बिस्तर देखा तो मदर हॉली को खुसा आ गया कि एमा उनसे बादा खिलाफी कर रही है मुझे लगता है अब तुम्हारे घर जाने का वक्त है एमा ये बात सुनकर बहुत ज्यादा खुश हो गई क्योंकि वो चाहती थी कि जितना जल्दी हो सके उसे भी वो खुबसूरत कपड़े और जेवर मिल जाए हाँ ये ठीक है मुझे फॉरण ही अपना इनाम लेके घर चले ही जाना चाहिए मदर हॉली उसे भी सुनहरे दर्वाजे के पास ले आई जब एमा ने वो दर्वाजा पार किया तो उपर से मिट्टी की बारिश होने लगी बजाए सोने के ये क्या हो रहा है ये क्या है दर्वाजे ने तुम पर सोना नहीं बरसाया क्योंके तुमने कोई काम ठीक से नहीं किया अब तीन तक गिनो और अपने घर जाओ एक दो तीन उसके बाद उसने खुद को अपने घर के गार्डन में पाया उसे देखकर मुरगा चीखने लगा एमा वापस आ गई है और वो मिट्टी से सनी हुई है उसकी मा और उसकी बेहन एमिली उसे देखकर बहुत हैरान रह गई एमा ने बताया कि उसे ये मिट्टी काम ना करने की वज़ा से मिली है और मदर हॉली ने उसे अच्छे से सबक सिखाया है और उस दिन से एमा को ये बात पता चल गई कि मेनद से काम करने की क्या कीमत होती है और वो भी अपनी बड़ी बेहन एमिली की तरहां अपने हाथ से कढ़ाई करने लगी दोनों मिलकर कढ़ाई बना कर बेचती थी और इसी तरहां दोनों खुश रहने लगी